नमस्कार दोस्तो इंफ्रा टॉस के बहुती फ्रेश एपिसोड में आपका स्वगत है तो चलिए शुरू करते हैं पहली ख़बर की शुरूआर करते हैं हमारे डिफैंस एक्सपोर्स से जहांपर दोसो एरियर बेसिस पर हमारे defense exports काफी तेजी से ग्रोव होने लगे हैं और ongoing financial year में हमारे defense exports 15,920 क्रोड पीस तक पहुँच गए हैं क्योंकि अपने आप में एक all time high record है दोसो growth का ये trend पिछले 4-5 साल से देखने को मिल रहा है अगर मैं आपको by data बताऊं तो financial year 2020 में 8,434 क्रोड पीस के defense export register किये थे financial year 2021 में 12,814 क्रोड पीस के और इस financial year में 15,920 क्रोड पीस के export record किये गए हैं और उसो जिस हिसाब से grow हो रहे हैं उस हिसाब से देखने को लगता है कि 2026 में हमारी government के तुरा जो target किया गया है कि हमारे defense exports को per year 40,000 कोड तक ले जाया जाएगा वो अचीब हो पाएगा अगली दोस्ट अपडेने कलकरारी है हमारे exports से इस लेटर जहांपर दोस्तों हमारे exports को और increase करने के लिए और 2030 तक हमने जो new foreign date policy के अंतर के टार्फिस कर किये हैं उनको complete करने के लिए center government के तोड़े decide किया गया है कि हमारे दिश में hundred और districts को identify किया जाएगा और उनको भी export hubs में develop किया जाना है तो बिसकी दोस्तों export हब एक ऐसा area होगा फिर ऐसा district होगा जहांपर small, MSME और बड़े business और इसके अलबा ऐसे जितने भी entities हैं जो की exports लेडर काम करते हैं उन सब को incentive दिये जाएंगे जिसके अंतर अगर tax reduction, duty cuts, ACJ complete की जाएंगी तो तो कहा ऐसा जार है कि अभी ये इस project का phase 1 होगा अगर ये project successful जाता है तो अगले phases में हमारे देश के और बहुत सारे districts को cover किया जाएगा phase 1 में 75 से लेकर 100 तक select किया जाएंगे उन में इसे सब का performance चेक किया जाएगा और अगर जातर districts में ये program successful होता देखने को मिलता है तो और भी districts cover किया जाने है अगली 200 ब्रेटेगल करा रहे है वंदे भार ट्रेन से लेटर जहांपर 175 वंदे भार ट्रेन के target को complete करने के लिए हमारी रेल्वेस के दोड़ा original plan को थोड़ा सा modify कर दिया गया है और अब 16 coaches वाली वंदे भार ट्रेन के बजाए 8 coaches वाली वंदे भार ट्रेन के manufacturing की जानी है तो उसको अगर आपको नहीं बता तो मैं आपको बता दूंकि August 2030 तक हमारी रेल्वेस के दोड़ा ट्रेन कीया गया था कि 75 वंदे भार ट्रेन को हमारे दिश में operate किया जाएगा जो सभी की सभी 16 coaches वाली होंगी पर पिछले को समय में जैसा कि आप जानते हैं कि कई सारी वंदे भार ट्रेन को launch किया गया है तो उसमें से बहुत सारी ऐसी वंदे भार ट्रेन है जो पूरी capacity पर operate नहीं हो पा रही है और daily वो खाली चल रही है तो इसी के जलते हमारी रेल्वेस के दोड़ा decide किया गया है कि अब 16 coaches के बजाए 8 coach वाली वंदे भार ट्रेन को प्रेट किया जाएगा और अगर ज़रूरत पड़ती है तो और भी coaches को उसमें add किया जाएगा integral coach factory chain नहीं में अभी 64 वंदे भार ट्रेन ऐसी manufacture की जाएगी उसो देखिए एक तरह से mandatory भी है क्योंकि जिस speed पर हमारी वंदे भार ट्रेन को रोलाट किया रहा है तो उस speed पर यह possibility नहीं हो पाएगा कि अगर स्थो 2023 तक 75 वंदे भार ट्रेन का target कम्प्लीट किया जाए और क्योंकि अब छोटी वंदे भार ट्रेन हमारी वंदे भार ट्रेन को बनानी पड़ेंगी तो मेबी यह possibility है कि अब यह target कम्प्लीट हो पाए अगली दोस्तो अबडेने का लकर आई है उत्राखन स्टेड से जहांपर दोस्तो उत्राखन स्टेड की healthcare facilities को बहतर बनाने के लिए हमारे health minister के दवरा तेन critical care blocks और एक hospital के लिए foundations मों रख दिया गया है और अगले दो-तिन सालों के अंदर-अंदर बनकर तियार हो जानी है उसो बात करें hospital की तो यह एक five minute bed की capacity वाला hospital होगा जो देरादुन में बनकर तियार होगा टोटल 120 क्रोड पिस इसके ओपर spend के जाएंगे और advanced hospital में जो भी facilities होती है वो यहां पर भी बनकर तियार होगी critical care block के बार में बात करें तो एक नैनी ताल में बनेगा एक रुद्र प्रियाग में बनेगा जबकि एक श्रीनगर में बनकर तियार होगा हर एक block 50 bed के capacity वाला होगा ICU beds, HDU beds, isolation ward beds, isolation rooms, emergency rooms इस तरह के सभी facilities यहां पर बनकर तियार होगी हर एक block के ओपर 23.75 क्रोड पिस spend के जाएंगे और ऐसे में total 71.25 क्रोड पिस इनके लिए allocate किये गए है और जैसा कि मैं आपको बता है कि इनका foundation से हो रख दिया गया है प्रिटन water supply and civil rights board के द्वारा decide किया गया है कि वह चैन्नाई में एक और water desalination plant set up करेंगे और इसकी लिए चैन्नाई बेस्ट वी ए टेक वबाक private limited को इसका contract दिया गया है तो इस water desalination plant की capacity 400 million liters पर डे की होगी 750 million liters पर डे water को treat कर पाएगा यानि कि एक काफी बड़ा plant होगा 4400 क्रोड पीस की बड़ी investment इसकी उपर होगी reverse osmosis technology बीस्ट यह desalination plant होगा जिसको dbfot model पर बनाया जाना है और अगले दो तेन सालों के अंदर अंदर यह भी बनकर त्यार हो जाएगा अगली दोस्तों एक सिमिलर सी अपडेर निकल कर आ रही है अमरी स्कीम से रिलेटेड जहां पर दोस्तों हमारे दिश के रूरल एरियास में water crisis को tackle करने के लिए 40,000 अमरी स्कीम कंप्लीट कर दिया गया है और विसकेल आप कह सकते हैं कि अमरी स्कीम लौच की गई थी वो एक तरह से काफी सक्सेस्फुल स्कीम बन चुकी है तो सो मिशन अमरी स्कीम के अंतरगा तो बनकर टियार होने ही होने हैं और उसो जब से इसको लौच किया गया है तब से लेकर अब तक अलमस्ट 11 मंस के समय के अंदर अंदर 40,000 से जादा अमरी स्कीम का 80% टारेट कंप्लीट हो चुका है और जैसे दोस्तो इसके उपर प्रोग्रस चल रहा है यह highly possible है कि अगस तक यह काफी easily कंप्लीट हो जाएगा और maybe आपको यह टारेट अक्सीड होता हो देखने को मिल है हाईदराबाद भी स्टीवग से रिलिटर जहां पर दोसो इस फैसिल्टी को यूटलाइस करते हुए तेलंगना गवर्मेंट और अमेरिकन मल्टी नैशनल सेमिकेंटर जैंड क्वालकोम इन्हों ने एक M.U. साइन कर लिया है और यह दोनों मिल कर इस टीवग नाम की फै हम दोनों मिल कर एक मल्टी लेयर प्रिंटर सरकिंग बोर्ट फैसिल्टी की साइट अप करेंगे जहां पर पीसीबी की फैबरिकेशन के उपर काम होगा 12 लेयर तक की जो पीसीबी हैं उनकी फैबरिकेशन यहां पर की जाएगी जिनको आगे जाकर इलेक्टिव वहीकल्स, म काम स्टाट होता है देखने को मिल जाएगा बढ़ेंगे दोस्तों के अपडेट के तरह फ्चो निकल करा रही है एक न्यू क्रिकर स्टेडियम से रिलेटर जहां पर आपको राजसान स्टेडियम में बनता हुआ दिखाए देगा और इसके लिए हिंदूस्तान जिंक हूँ तो ये क्रिकर स्टेडियम जैपूर के चौंविली में बनकर त्यार होगा हंडर्ड एकर स्केर में फैला होगा जहां पर 75,000 स्पैक्टेटर्स की सिटिंग कपैस्टी होगी जो इसको वर्ल्ड थर्ड लार्जस और इंडिया सेकिंड लार्जस्क्रिकर स्टेडियम ब का कंट्रिबूशन राजस्थन करिकर असोशेशन का होगा तो देखते हैं कि कब तक इसके ओपर एक्ट्वल काम स्टार हो पाता है आज की जो लास्ट अप्डेटिंग लकर आ रही है हमारी इंडियन रूपी के जांपर भारत मलीशिया के साथ में भी इंडियन रूपी में ट्रेड कर पाएगा क्योंकि हमारी रिजर्व बैंक फिंडिया के द्वरा इसको लेकर एक प्रपोजल अप्रूफ कर दिया गया है उसको जैसे कि आप जानती है कि यूएस डोलर एक रिजर्व करंसी है जनरली जब भी दो कंट्रिज में ट्रेड होता है तो डोलर के जा रहा है तब से हमारी रिजर्व बैंक फिंडिया के द्वरा अलोग कर दिया गया था कि हमारी इंडियन करंसी में भी दूसरी कंट्रिज से ट्रेड किया जाए और आज के समय में टोटल 35 कंट्रिज ने इसको लेकर इंट्रेश्यों किया है जिसमें से रिशिया के साथ मे में एक वोस्तुर अकाउंट सेट अप कर दिया है जिसके हलते मलेशिया भारत के साथ इंडियन रूपी में ट्रेड कर पाएगा वैसे अब को बता दो कि मलेशिया हमारे देश का 13th largest trading partner है और वहीं similarly भारत मलेशिया का टोप 10 में आने वारा trading partner है और अभी दोनों देशों के बीच में ट्रेड नंबर्स हैं वो इंडियो रूपी में ट्रेड होने के चलते और भी निकदिस होते हो देखने को मिल जाएंगे तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आप अपनी तरफ की अपडेड समिट करना चाहते हैं तो रिस्टिप्शन में यह लिंक पर गए करके समिट कर सकते हैं और अगर आज की वीडियो पसंद देए तो वीडियो को ल लेकने के लिए